Lok Sabha चुनाव खत्म होने के बाद Arvind Kejriwal एक बार फिर Tihar Jail पहुंच गए हैं। दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal ने अपनी अंतरिम जमानत की अवधि समाप्त होने के बाद Tihar Jail में सरेंडर कर दिया। Arvind Kejriwal को Supreme Court ने चुनाव प्रचार के लिए 21 दिन की अंतरिम जमानत दी थी, जिसकी मियाद समाप्त हो गई। Arvind Kejriwal ने खूब कोशिश की थी कि उन्हें सात दिन की और अंतरिम राहत मिल जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। किसी भी कोर्ट में Arvind Kejriwal की दाल नहीं गली। वहीं जेल जाने से पहले Arvind Kejriwal काफी टेंशन में दिखे। Arvind Kejriwal की बॉडी लैंग्वेज से साफ लग रहा था कि उन्हें डर है कि अब उन्हें कितने दिनों तक जेल में रहना होगा। ऐसे में अब Arvind Kejriwal की भाषा भी बदल गई है। जेल में सरेंडर करने से पहले Arvind Kejriwal राजघाट गए थे। इस दौरान पार्टी के कई नेता और दिल्ली के मंत्री भी उनके साथ मौजूद थे। उनकी पत्नी सुनीता Kejriwal भी उनके साथ राजघाट गई थी। वहीं कोर्ट में सरेंडर करने से पहले Arvind Kejriwal ने अपने नेताओं और पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित किया। अपने संबोधन में Arvind Kejriwal ने कहा कि मैंने देश को बचाने के लिए प्रचार किया है, देश महत्वपूर्ण है, आप दूसरे नंबर पर आती है। इस दौरान Arvind Kejriwal ने कहा कि अपनी दुश्मनी किसी व्यक्ति विशेष से नहीं है, अपनी दुश्मनी तानाशाही से है। मतलब Arvind Kejriwal ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि उनकी लड़ाई पीएम Modi से नहीं है, वो पीएम Modi के खिलाफ नहीं है। जबकि चुनाव प्रचार के दौरान और उससे पहले Arvind Kejriwal पीएम Modi पर जमकर निशाना साध रहे थे, लेकिन Exit poll देखकर Arvind Kejriwal की भाषा ही बदल गई है और अब वो पीएम Modi के सामने नतमस्तक दिख रहे हैं और अब वो कहने लगे हैं कि मेरी लड़ाई किसी व्यक्ति विशेष से नहीं है। Arvind Kejriwal इतने घबराए हुए हैं कि वो कह रहे हैं कि चार तारीख को मंगलवार है, ऐसे में मैं प्रार्थना करने गया था बजरंगबली से कि हे बजरंगबली मेरे देश को बचा लो। वहीं Exit poll को लेकर Arvind Kejriwal ने कहा है कि अभी कल Exit poll आए हैं, लेकिन मेरे से लिखवा कर ले लो, सभी Exit poll फर्जी हैं। इसके साथ ही Arvind Kejriwal ने अभी से ही ईवीएम पर सवाल उठाना शुरू कर दिया है। Arvind Kejriwal ने कहा है कि लोगों को समझ नहीं आ रहा है कि नतीजों से पहले फर्जी Exit poll क्यों करवाए गए हैं। फर्जी Exit poll के पीछे कुछ थ्योरी चल रही है। एक ये चल रही है कि उन्होंने मशीनों का घोटाला करवा दिया है। मतलब अभी से ही Arvind Kejriwal ईवीएम पर सवाल उठा रहे हैं, लेकिन जब भी विपक्षी नेता ईवीएम पर सवाल उठाते हैं तो बीजेपी की जीत निश्चित होती है, क्योंकि विपक्षी नेता भी जानते हैं कि वो हार रहे हैं। ऐसे में ईवीएम पर ठीकरा फोड़कर वो अपने समर्थकों को ये दिखाने की कोशिश करते हैं कि ईवीएम की वजह से वो हार गए हैं। अगर विपक्षी नेता ईवीएम पर ठीकरा नहीं फोड़ेंगे तो उनके मौजूदा समर्थक भी उनका साथ छोड़कर घर बैठ जाएंगे। ऐसे में उन्हें अपने साथ जोड़े रखने के लिए विपक्षी नेता अपनी हार का ठीकरा ईवीएम पर फोड़ते हैं। वहीं जब चुनाव आयोग की ओर से बुलाया जाता है कि आइए और ईवीएम हैक करके दिखाइए, तब विपक्ष में सन्नाटा पसर जाता है और किसी भी विपक्षी नेता की हिम्मत नहीं होती है कि चुनाव आयोग के पास जाकर ईवीएम हैक करके दिखाएं। लेकिन अपनी हार देख विपक्षी नेता ईवीएम पर निशाना साधते हैं। ऐसे में Arvind Kejriwal की बातों से लगने लगा है कि Exit poll के आंकड़े एकदम सही है और अब एक बार फिर प्रचंड बहुमत के साथ पीएम Modi की वापसी होने जा रही है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।